आज मैं शेयर कर रही हूँ एक कप गेहूँ के आटे और दो कच्चे आलू से बने बहुत ही क्रिस्पी और टेस्टी नाश्ते की रेसिपी, जिसे आप बहुत फटाफट से बना के रेडी कर सकते हैं। आप इस नाश्ते को बच्चों को टिफिन में दे सकते हैं या फिर नाश्ते के तौर पे बना के सर्व कर सकते हैं। इस नाश्ते के साथ आपको किसी भी तरह के सब्जी या भुजिया बनाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इस नाश्ते को बनाने के लिए छोटे आलू का इस्तेमाल कीजिएगा। सबसे पहले आलू को छील के धो के साफ़ कर लीजिएगा और इस तरीके से गोल गोल और पतले शेप में काट के रेडी कीजिएगा। मैं यहाँ आलू को दो तरीके से काटी हूँ। सबसे पहले गोल काटी हूँ और दूसरा इस तरीके से लंबे लंबे शेप में काटी हूँ। काटते समय ध्यान दीजिएगा कि आलू को एकदम महीन और पतला शेप में काट के रेडी करें। आलू को धो के कपड़े से पोंछ लीजिएगा तो आलू काला नहीं पड़ेगा। अब एक कप गेहूँ का आटा ले रही हूँ। इसमें डाल रही हूँ तीखे के लिए हरी मिर्च, थोड़ा सा बारीक कटा हुआ प्याज, आधा छोटा चम्मच चिली फ्लेक्स, आधा छोटा चम्मच के करीब साबुत जीरा डालूँगी, आधी चौथाई चम्मच के करीब हल्दी पाउडर, इससे कलर बहुत अच्छा आएगा। टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल देंगे और लास्ट में फ्लेवर के लिए डाल रही हूँ आधा चम्मच के करीब गरम मसाला। अब डाल दूँगी बारीक कटा हुआ हरा धनिया। तो हरा धनिया का डंठल भी ज़रूर डालें, डंठल को बारीक काट के डालें तो इस नाश्ते का फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। अब इसमें थोड़ा थोड़ा सा पानी डालते हुए इसको अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे। एक कप गेहूं के आटे के लिए मैं यहाँ पूरा डेढ़ कप पानी का इस्तेमाल की हूँ। तो सबसे पहले एक कप पानी डाल के इसको अच्छे तरीके से मिक्स करें ताकि इसमें कोई भी लम्स या गुठलियाँ नहीं हो। आटा अच्छे तरीके से मिक्स हो जाना चाहिए। जैसे ही आटा मिक्स हो गया था तो मैं इसमें आधा कप के करीब और पानी डाली हूँ, यानी कि पूरा डेढ़ कप के करीब पानी डाली हूँ। तो घर में किसी भी कटोरी से सेट कर ले आटा और उसी से पानी डाले। अच्छे तरीके से इसको मिक्स कर देंगे और इस तरीके से हमारा बैटर बन के रेडी हो गया। बस इतना ही पतला हमें बैटर चाहिए, इससे गाढ़ा बैटर को मत कीजिएगा। अब नाश्ता बनाने के प्रोसेस में बढ़ते हैं तो गैस पे रखेंगे पैन और एक चम्मच के करीब तेल डाल देंगे। इस स्टेज पे पैन एकदम हल्का गर्म होना चाहिए और सबसे पहले मैं इस तरीके से जो पतले पतले आलू काटी हूँ इसको पैन में अच्छे तरीके से बिछा देना है। जैसे ही इसे बिछा दें, अब इसके ऊपर हम डाल देंगे अपना गेहूँ का आटा वाला बैटर। तो आलू को एकदम अच्छे तरीके से एक लेयर में फैला के रेडी करेंगे और एकदम पतली सी इसके ऊपर डाल देंगे आलू वाला अपना बैटर। तो आलू वाला बैटर एकदम पतला डालें और इस तरीके से चारों तरफ अच्छे तरीके से फैला दें। गैस का फ्लेम लो कर दें और इसे दो से तीन मिनट के लिए इसी तरीके से ढक के छोड़ दें। दो से तीन मिनट के बाद ऊपर से ये अच्छे तरीके से सेट हो जाता है। तो अगर आप इस नाश्ते को करछी की मदद से पलट सकते हैं तो ज़रूर पलटें, नहीं तो जिस तरीके से मैं पलट रही हूँ इसके ऊपर थाली रख के बस बहुत आसानी तरीके से आप इसे पलट सकते हैं। फिर से थोड़ा सा तेल लगा देंगे और एक साइड से जब ये नाश्ता पक जाए तो दूसरे साइड से भी बस इसे हम इसी तरीके से क्रिस्पी होने तक पका लेंगे। दूसरा साइड जब आप पकाएँ तो इसे ढक के ना पकाएँ, इसी तरीके से खुला में पका लें। इस स्टेज पे गैस का फ्लेम हाई कर दें और हाई फ्लेम पे दोनों तरफ से उलट पुलट करते हुए इसे थोड़ा सा क्रिस्पी कर लेंगे। जब ये क्रिस्पी हो जाता है तो बच्चों को खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो लीजिए एक नाश्ता हमारा बन के रेडी हो चुका है। अब दूसरे नाश्ता बना के भी रेडी कर लेते हैं। पैन में पहले से ही थोड़ा सा तेल है तो इसमें हम इस तरीके से गोल वाले आलू के जो हमने पीसेस काटे हुए थे इसको चारों तरफ अच्छे तरीके से फैला देंगे। ध्यान रखें कि इस समय पैन गर्म होगा तो आप उंगली आलू पे ही रखें, और आलू को अच्छे तरीके से अच्छे तरीके से फैला दें। जैसे ही ये फैल जाए इसके ऊपर डाल देंगे गेहूँ वाला बैटर यानी कि आटा वाला बैटर और इसको अच्छे तरीके से चारों तरफ फैला देंगे और सेम प्रोसेस से वैसे ही बना लेंगे जिस तरीके से हमने पहला नाश्ता बना के रेडी किया हुआ है। इस नाश्ते के साथ ना ही आपको सब्जी बनाने की ज़रूरत पड़ेगी और ना ही किसी भी तरीके का भुजिया। अगर आप घर में वही सिंपल रोटी बनाते हैं तो उसके साथ कुछ ना कुछ बनाना ज़रूर पड़ता है। आलू भी अच्छे तरीके से पक चुके हैं तो देखिए ये पहला नाश्ता है तो मैं इसे काफ़ी मोटा बनाई हूँ। तो अगर आपको दो बच्चों को टिफ़िन में देना है तो एक ही नाश्ता से दोनों बच्चों को आसानी से टिफ़िन में दे सकते हैं। इसी तरीके से मैंने दोनों को बना के रेडी कर ली हूँ। आप भी ज़रूर ट्राई कीजिए, सभी को बहुत पसंद आएगा। रेसिपी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो मेरे कहने पे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा।